तमिलनाडु की राजनीति की बात करें तो 25 मई 2019 को अन्नामलाई ने पुलिस से इस्तीफा दे दिया। इस्तीफे के वक्त अन्नामलाई बेंगलुरु दक्षिण के डीसीपी थे और लोग उन्हें सिंघम के टाइटल से बुलाते हैं। अन्नामलाई कैसे बनेंगे बीजेपी के सबसे बड़े रणनीतिकार, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
भारत में साल 2024 में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं। इसे लेकर सभी पार्टियों ने दांवपेच आजमाना शुरू कर दिया है। बीजेपी ने भी सत्ता में बने रहने के लिए कई राज्यों में अपनी स्ट्रेटजी बनानी शुरू कर दी है। यही कारण है कि बीजेपी ने तमिलनाडु में साल 2022 में ये अन्नामलाई को अपना नया प्रदेश अध्यक्ष बनाया था। अब अगर 2024 में लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी तमिलनाडु में बेहतर प्रदर्शन करती है तो तमिलनाडु बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष के अन्नामलाई दक्षिण के सबसे बड़े रणनीतिकार साबित हो जाएंगे। तमिलनाडु में अपनी पकड़ बनाने के लिए अन्नामलाई की सबसे बड़ी चुनौती होगी प्रदेश में नया कैडर खड़ा करना। इसके अलावा अन्नामलाई को मजबूत विपक्ष बनना पड़ेगा, जिससे जनता के बीच अपनी जमीन तैयार कर सके। नए मुद्दे को जन्म देना भी अन्नामलाई और भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ी चुनौती साबित हो सकती है। इसके अलावा पार्टी को सभी को साथ लेकर चलना होगा और केंद्र की योजनाओं को जनता तक पहुंचाकर जनता में माहौल बनाना होगा। Bureau report, GSTV.
कुश्ती संघ के चुनाव का विवाद नया मोड़ ले रहा है। ये फैसला ऐसे समय लिया गया है जब कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष के खिलाफ खिलाड़ी धरने पर बैठे हैं। रेसलर्स के धरने के बीच खेल मंत्रालय ने क्या लिया बड़ा फैसला, देखते हैं अंदर की बात में।
खेल मंत्रालय ने भारतीय कुश्ती संघ के चुनाव पर रोक लगा दी है। ये चुनाव अगले महीने आने वाले थे। ये फैसला ऐसे समय लिया गया है जब कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ यौन उत्पीड़न के आरोपों को लेकर पहलवानों ने एक बार फिर से जंतर मंतर पर धरना शुरू कर दिया है। खेल मंत्रालय ने कहा कि भारतीय ओलंपिक संघ एक एडहॉक कमेटी बनाएगी। यह कमेटी 45 दिनों के अंदर कुश्ती महासंघ का चुनाव करवाएगी। आईओ की कमेटी की खिलाड़ियों का सिलेक्शन भी करेगी और फेडरेशन का रोज का कामकाज भी देखेगी। सोमवार को धरने पर बैठी महिला पहलवानों ने कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की। विनेश फोगाट समेत सात पहलवानों ने अपनी याचिका में शीर्ष अदालत से बृजभूषण सिंह के खिलाफ एफआईआर का आदेश देने की मांग की है। पहलवानों के वकील मुख्य न्यायाधीश के सामने सुनवाई की मांग करेंगे। इस बीच दिल्ली पुलिस ने ओवरसाइट कमेटी की जांच को लेकर खेल मंत्रालय से स्टेटस रिपोर्ट मांगी है। Bureau report, GS.
Bollywood actor Salman Khan और आमिर खान की दोस्ती के बारे में तो सभी जानते हैं। ईद के मौके पर दोनों ने मुलाकात भी की थी। भाईजान ने फोटो भी Instagram पर शेयर की थी। इस बीच आमिर खान बहन अर्पिता खान की पार्टी में भी दिखाई दिए थे, मगर ध्यान उनके ब्रेसलेट ने खींचा। देखते हैं बॉलीवुड रिपोर्ट अंदर की बात में।
आमिर खान और सलमान खान अच्छे दोस्त हैं। ये बात पूरी इंडस्ट्रीज में जग जाहिर है। हाल ही में वह सलमान खान के साथ दिखे थे, फिर वो अर्पिता खान शर्मा की ईद पार्टी में भी नजर आए थे। अब इन सब के बीच एक चीज ज्यादा वायरल हो रही है, वो है फिरोजा ब्रेसलेट। हालांकि जब आमिर खान शनिवार 22 अप्रैल को अर्पिता खान के द्वारा होस्ट की गई ईद पार्टी में लाल कुर्ते और जींस में पहुंचे थे, तब भी उनके हाथ में ये ब्रेसलेट दिखाई दिया था। सामने आए तमाम फोटोज और वीडियोस में आमिर खान दाहिने हाथ में इसे कैरी करते हुए नजर आए थे। वहीं सलमान खान भी लंबे समय से फिरोजा ब्रेसलेट पहन रहे हैं। अब तो उनके हाथ में एक घड़ी भी देखी जा रही है, जिसका रंग भी ब्रेसलेट जैसा ही है। जन्मदिन से ही वह इस घड़ी को पहन रहे हैं, जिसे लोग उनका दूसरा लकी चार्म कह रहे हैं। दरअसल आमिर खान की एक फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। हालांकि सच्चाई क्या है, इसकी जानकारी नहीं हो सकी है। Bureau report, GSTV.
Amritpal Singh अब असम की डिब्रूगढ़ जेल में सलाखों के पीछे। वारिस पंजाब दे चीफ के खिलाफ 18 मार्च को पंजाब पुलिस ने ऑपरेशन शुरू किया था। मोगा के रोड़े गांव से उनको रविवार सुबह दबोच लिया गया। पंजाब पुलिस ने कहा कि अमृतपाल को राष्ट्रीय सुरक्षा कानून एनएसए के तहत पंजाब से डिब्रूगढ़ जेल भेजा गया है। आखिर अमृतपाल सिंह पर किन आरोपों के तहत एनएसए तामील किया गया है, उसके खिलाफ क्या संगीन मामले हैं, आइए समझते हैं स्पेशल रिपोर्ट में।
अमृतपाल सिंह अब असम की डिब्रूगढ़ जेल में सलाखों के पीछे है। मोगा के रोडे गांव से उसको रविवार सुबह दबोच लिया गया। आइए जानते हैं कि इस आरोप के तय होने के बाद अमृतपाल पर राष्ट्रीय सुरक्षा कानून एनएसए लगाया गया। प्रतिबंधित आतंकी संगठन सिख फॉर जस्टिस से संबंधों को भी अमृतपाल पर एनएसए लगने की वजह माना जा रहा है। अमृतपाल और उसके सहयोगियों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू होने पर यह संगठन खुलकर वारिस पंजाब दे के समर्थन में उतरा था। इसके अलावा यूके में ठिकाना बनाए अवतार सिंह खांडा जैसे खालिस्तान समर्थक तत्व भी अमृतपाल का समर्थन कर रहे हैं। अमृतपाल और उसके सहयोगियों पर तथाकथित ड्रग उन्मूलन केंद्र पर युवाओं की पिटाई का आरोप है। वारिस पंजाब दे संगठन की कट्टरपंथी लाइन फॉलो नहीं करने पर युवकों की इन सेंटर्स पर पिटाई की जाती थी। अमृतपाल आर्म्स एक्ट के मामले में भी रेडार पर था। अमृतपाल के खिलाफ एनएसए लगने की एक और वजह पंजाब में सांप्रदायिकता को बढ़ावा देना भी है। अमृतपाल सिंह पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस का भारत में मोहरा था। इन्हीं आरोप के तहत अमृतपाल पर राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत कार्यवाही हुई। Bureau report.
Twitter ने गुरुवार को अपने यूजर से लेगेसी ब्लू टिक मार्क को हटाना शुरू कर दिया है। कई दिग्गज लोगों के ब्लू टिक को Twitter ने हटा दिया और अब केवल उन्हीं को ब्लू टिक दिया जा रहा है जो इसके लिए भुगतान कर रहे हैं। ब्लू टिक को लेकर प्रसिद्ध लेखक स्टीफन किंग और एलन मस्क के बीच तू-तू मैं-मैं देखने को मिली।
नए सीईओ के रूप में Twitter की कमान संभालने के बाद से ही अरबपति इलॉन मस्क सुर्खियों में बने हुए हैं। उन्होंने कंपनी में कई बदलाव किए हैं। कभी कर्मचारियों की छंटनी तो कभी ब्लूटिक के लिए शुल्क वसूलने को लेकर उनकी खूब आलोचना भी हुई है।
तीन दिन पहले ही Twitter से उन लोगों का ब्लू टिक हटा दिया गया जो पुराने सिस्टम के तहत लिए गए थे, यानी जिन्होंने ब्लू सब्सक्रिप्शन की सदस्यता नहीं ली थी। स्टीफन किंग ने ट्वीट से सवाल किया, मुझे लगता है कि मिस्टर मस्क को मेरा ब्लू चेकमार्क चैरिटी को देना चाहिए। इसके लिए मैं प्रितुला फाउंडेशन की सिफारिश करता हूं, जो यूक्रेन में जीवन रक्षक सेवाएं प्रदान करता है। यह केवल आठ अमेरिकी डॉलर है, इसलिए शायद मिस्टर मस्क इसमें थोड़ा और अधिक धनराशि जोड़ सकते हैं। मस्क ने उन्हें जवाबी ट्वीट किया और लिखा, आपका स्वागत है, नमस्ते। मस्क ने ट्वीट करते हुए कहा, मैं कुछ के लिए व्यक्तिगत रूप से भुगतान कर रहा हूं। उनमें सिर्फ शैटनर, लेब्रॉन और किंग शामिल है। चैरिटी को लेकर स्टीफन किंग द्वारा किए गए ट्वीट को लेकर मस्क नाखुश नजर आए। Bureau report, GS.